हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में आज हम देखेंगे हरियाणा सरकार की मुख्य उपलब्धियां, जो मतलब जो भी योजनाएं उन्होंने लागू की हैं, जिस भी योजना के तहत उन्हें पुरस्कार मिला है, किस योजना के तहत कितनी राशि दी जाती है, ये सारी चीज़ें जो है हम इसमें आज पढ़ने वाले हैं। ओके, उससे पहले जो बच्चे हरियाणा एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस कांस्टेबल हो, इसके अलावा एसआई हो, अगर आप मॉक टेस्ट खरीदना चाहते हैं तो Pariksha app से खरीद सकते हैं। एक मॉक टेस्ट जो आपको फ्री मिलेगा, और ये जितने भी मॉक टेस्ट होंगे ये बेस्ड होंगे न्यू सिलेबस पे। न्यू सिलेबस मीन्स जो एनसीईआरटी से पूछा गया था, क्लर्क में जो लेवल रखा गया था उस लेवल के जो है मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे। तो एक मॉक टेस्ट जो आप देखे देख सकते हैं, अगर आपको सही लगे कि हाँ भाई खरीदने चाहिए तो ही आप खरीदिएगा। अगर आप खरीदना चाहें तो आप हमारा TOPPERS40 कोड यूज़ कर सकते हैं। ओके, जिस पे आपको 40% का ऑफ भी मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो बीजेपी सरकार में हुए हैं। ठीक है, जहां से क्वेश्चन बनते हैं। ओके,
2018 से शुरू की गई प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसान परिवारों को छह हजार रुपये वार्षिक सहायता तीन किश्तों में उपलब्ध कराई जा रही है। सबसे पहला तो ये कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना शुरू कब की गई, क्योंकि ये पूछा जाता है बार बार कि ये योजना कब शुरू की गई, तो ये याद रखिए दिसंबर 2018 में। और इसके तहत किसान परिवारों को कितने रुपए दी जा रहे हैं, छह हजार रुपये वार्षिक। ठीक है, और ये तीन किश्तों में उपलब्ध कराई जा रही है। ठीक, आगे देखिए, प्रदेश में जल संरक्षण तथा मक्का व अरहर की खेती को प्रोत्साहन देने के लिए 27 मई 2019 से जल ही जीवन योजना लागू की गई। देखिए, जल ही जीवन योजना लागू कब की गई, एक क्वेश्चन ये बनेगा 27 मई 2019 को। और ये योजना लागू क्यों की गई, जल संरक्षण तथा मक्का और अरहर की खेती को प्रोत्साहन देने के लिए लागू की गई। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। ठीक है, आगे देखिए, स्वच्छता सर्वेक्षण ग्रामीण 2018 के अनुसार हरियाणा को स्वच्छता के क्षेत्र में देश में नंबर 1 स्टेट अवार्ड मिला है। देश के 6 जिलों में हरियाणा के 3 जिले गुरुग्राम, करनाल, रेवाड़ी जो हैं शामिल हैं। ठीक है, याद रखिए। हरियाणा देश का पहला राज्य है जिसने अंतर जिला परिषद का गठन किया। इसके तहत पंचायती राज संस्थाओं को अधिक वित्तीय अधिकार जो हैं मिल गए हैं। तो पहला राज्य है जिसने अंतर जिला परिषद का गठन किया है, कौन सा है, हरियाणा। ठीक है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में हम 14वें से तीसरे स्थान पर पहुंचे, जबकि उत्तरी भारत में हम पहले स्थान पर हैं, ये याद रखिए।
हरियाणा देश में निर्यात के क्षेत्र में पांचवें स्थान पर पहुंचा। हरियाणा देश में जीएसटी कर संग्रहण में भी कौन से स्थान पर है? पांचवें स्थान पर। आज हरियाणा देश का एकमात्र राज्य है जिसके किसी भी गांव का एक भी पंच या सरपंच न तो अनपढ़ है और न ही बैंक व बिजली बिलों का डिफॉल्टर है। ठीक है, महिलाओं की सुरक्षा के लिए कौन सा ऐप शुरू किया गया है? दुर्गा शक्ति ऐप। और दुर्गा शक्ति वाहिनी सेवा ये भी किसके लिए है? महिलाओं की सुरक्षा के लिए। तो दोनों पॉइंट याद रखिए। नेक्स्ट है क्रिमिनल लॉ बिल 2018 के तहत 12 साल तक की बच्ची से रेप करने पर क्या होगी? फांसी की सजा होगी। स्कूल कॉलेज जाने वाली छात्राओं व अन्य महिलाओं की सुरक्षा के लिए किसका गठन किया गया है? दुर्गा रैपिड एक्शन फोर्स का गठन किया गया है। प्रदेश में जो है 30 महिला पुलिस थाने जो है स्थापित किए गए हैं। पहली अप्रैल 2017 से हरियाणा केरोसिन मुक्त राज्य बना। तो ये देखिए इंपॉर्टेंट है, हरियाणा केरोसिन मुक्त राज्य कब बना? फर्स्ट अप्रैल 2017 को केरोसिन मुक्त राज्य बना। ये मत सोचिएगा कि 2017 का है ये तो क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, क्वेश्चन कोई भी पूछ सकते हैं, 14 से लेकर 18 तक वो कोई भी क्वेश्चन जो है आपसे पूछ सकते हैं। ओके, चाहे योजना कभी भी शुरू की गई हो। आगे देखिए, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत आठ लाख सड़सठ हजार सात सौ तिहत्तर गैस जो है कनेक्शन दिए गए हैं। ये सारा डाटा जो है ऑफिशियली है, क्योंकि मैंने ये सब कुछ ऑफिशियली ही उठाया है, कुछ भी अपनी तरफ से नहीं ऐड किया है इसमें, तो याद रखिए जो सारी चीजें हैं वो ऑफिशियली ही हैं। देखिए अगला है, प्रदेश में 48 साल में लड़कियों को के केवल 31 कॉलेज खुले, जबकि वर्तमान सरकार के कार्यकाल में 51 कॉलेज खोले गए, जिनमें से 31 जो है महिला महाविद्यालय हैं। अतिथि अध्यापकों की सेवा को सुरक्षा प्रदान करने के लिए हरियाणा अतिथि शिक्षक सेवा विधेयक 2019 विधानसभा में पारित हुआ। तेजी से गिर रहे भूजल स्तर में सुधार के लिए सूक्ष्म सिंचाई परियोजना बनाने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य बना। ये पूछ सकते हैं कि सूक्ष्म सिंचाई परियोजना किससे रिलेटेड है, तो भूजल स्तर में सुधार के लिए जो है ये चलाई गई है। ओके, आगे देखिए, दक्षिण हरियाणा की नहरों में उनतालीस वर्ष बाद पहली बार टेल तक पानी जो है पहुंचाया गया है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली का पूर्णतः कंप्यूटरीकरण करने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य है। हरियाणा देश का ऐसा पहला राज्य है जहां प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के माध्यम से शत प्रतिशत पेंशन सीधे लाभार्थियों के खाते में जा रही। तो इसमें भी हरियाणा क्या है, पहला राज्य है। या पूछा जाए सार्वजनिक वितरण प्रणाली का पूर्णतः कंप्यूटरीकरण करने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो वो भी हरियाणा है। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे देखिए, प्रदेश में पहली बार दिव्यांग महिला सरकारी कर्मचारियों को चाइल्ड केयर के लिए पंद्रह सौ रुपए प्रति बच्चा विशेष भत्ता दिया जाएगा। सरकारी नौकरियों में भर्ती प्रक्रिया को निष्पक्ष एवं पारदर्शी बनाने के लिए ग्रुप सी व डी की भर्तियों में साक्षात्कार को जो है समाप्त कर दिया गया, मतलब इंटरव्यू को समाप्त किया गया है।
ओके, प्रदेश में ग्रुप सी व डी पदों की भर्ती के संबंध में लिखित परीक्षा नब्बे अंकों की होगी तथा अनुभव तथा सामाजिक आर्थिक मानदंडों के लिए अधिकतम दस अंक होंगे, ये तो सबको पता ही है, ठीक है। आगे देखिए, प्रदेश में उनहत्तर हजार से अधिक पदों पर भर्ती की गई तथा बाईस हजार से अधिक पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया जारी है। तो उन्होंने जो भी उनकी साइट होती है उस पर वो अपनी सरकार का ब्यौरा डाला हुआ था कि इस सरकार में क्या-क्या हुआ है। तो हमें तो सिर्फ यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उठाने हैं कि जो जो हुए हैं, जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ओके, तो हम सिर्फ उसी पे ध्यान देते हैं कि एग्जाम में क्या-क्या पूछा जा सकता है यहाँ से। ओके, देखिए, पुलिस भर्ती में पारदर्शिता पद्धति लागू की गई है। पारदर्शी एवं निष्पक्ष ऑनलाइन स्थानांतरण नीति के तहत बासठ हजार तीन सौ सैंतालीस अध्यापकों के तबादले किए गए, जिनमें से छियालीस छियानवे प्रतिशत तबादले मनचाही जगहों पर किए गए। वर्तमान सरकार के कार्यकाल में पच्चीस हजार चार सौ उनहत्तर पॉइंट तेरह करोड़ रुपए के निवेश से इतने उद्योग लगाए गए तथा इतने लोगों को रोजगार मिला है। तो ये पॉइंट्स तो देखिए नहीं पूछेंगे, ठीक है, कि आ, कितने लोगों को रोजगार मिला है, तो ये तो बस उन्होंने अपने लिए ही रख रखा है। बाकी सिर्फ हम यहाँ, हमारे लिए यहाँ पे क्या है इंपॉर्टेंट, योजनाएं जो शुरू की गई हैं वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे देखिए, उद्यमियों को एक ही छत के नीचे स्वीकृतियां प्रदान करने के लिए HEPC Haryana enterprises promotion centre का गठन किया गया। तो ये पूछ सकते हैं उद्यमियों को एक छत के नीचे स्वीकृति प्रदान करने के लिए किसका गठन किया गया है, HEPC का, ठीक है। आगे देखिए, देखिए ये इंपॉर्टेंट है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत सरकार के प्रयासों और जन सहयोग से लिंगानुपात वर्ष 2019 में 933 हुआ। नायब तहसीलदार में पूछा गया था 2018 में कितना था लिंगानुपात, तो कितना था उस वक्त 914 हो गया था, लेकिन अब 2019 का भी पूछ सकते हैं, ऑफिशियल डाटा है तो याद रखिए 933 हो चुका है, ठीक है। हरियाणा की बेटी मानुषी छिल्लर ने चीन में आयोजित मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में मिस वर्ल्ड 2017 का खिताब जीतकर देश और प्रदेश का पूरी दुनिया में गौरव बढ़ाया है। देश के 10 जिलों को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम में अनुकरणीय अनुकरणीय कार्य करने के लिए चयनित किया गया, जिसके तहत सोनीपत जिले को पीसीएन पीएनडीटी एक्ट को बेहतर तरीके से लागू किए जाने पर सम्मानित किया गया है, ठीक है। आगे देखिए, मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के अंतर्गत गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली सभी वर्ग की विधवाओं को उनकी लड़कियों की शादी में इक्यावन हजार रुपए की शगुन राशि। तो ये पूछा जाता है मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के तहत कितनी राशि दी जाती है, तो इक्यावन हजार रुपए की शगुन राशि दी जाती है। ओके, सक्षम युवा योजना के तहत कितने युवाओं ने पंजीकरण कराया, तो अस्सी हजार नौ सौ अट्ठावन, जिनमें से अट्ठावन हजार तीन सौ चार युवाओं को विभिन्न विभागों में कार्य उपलब्ध करवाया गया है, ठीक है। हरियाणा कौशल विकास मिशन का गठन किया गया। पंजीयक कार्य कार्यालयों को जन मैत्री बनाने और पारदर्शिता को बढ़ाने के लिए ई दिशा के माध्यम से नई रजिस्ट्रेशन प्रणाली शुरू करने वाला देश का अग्रणी राज्य कौन सा है? हरियाणा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, म्हारा गांव जगमग गांव योजना के तहत तीन हजार छह सौ सैंतालीस गांव में 24 घंटे बिजली की आपूर्ति। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, कितने गांवों को जो है 24 घंटे बिजली दी जा रही है, तीन हजार छह सौ सैंतालीस गांवों को। किस योजना के तहत? हमारा गांव जगमग गांव के तहत। ठीक है, प्रदेश में जो है बिजली के बिल जो है वो लगभग आधे किए गए हैं। दशकों से अधूरे पड़े केएमपी यानी कि कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे पर यातायात शुरू हो चुका है। सोनीपत के कुंडली से नरेला तक दिल्ली मेट्रो के विस्तार को मंजूरी मिल चुकी है। आ, बदरपुर मुसेसर मेट्रो रेल सेवा शुरू की गई है। कुंडली गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेसवे पर भी यातायात शुरू। मुंडका दिल्ली बहादुरगढ़ मेट्रो रेल सेवा शुरू। बल्लभगढ़, बल्लभगढ़ फरीदाबाद मेट्रो रेल सेवा शुरू। 33 आरओबी आरयूबी का निर्माण जो है किया गया है। प्रदेश के सभी शहरी व ग्रामीण क्षेत्र हुए खुले में शौच से मुक्त। नागरिकों की समस्या या शिकायत के निवारण के लिए सीएम विंडो के माध्यम से छह लाख पच-, पांच हजार आठ सौ सोलह शिकायतों में से पांच लाख सड़सठ हजार चार सौ इक्कीस, चार सौ इक्कीस शिकायतों का समाधान किया गया है। सार्वजनिक विकास परियोजनाओं के लिए सरकार को स्वेच्छा से दी गई जमीन की खरीद के लिए ई भूमि वेब पोर्टल जो है शुरू किया गया। देखिए इंपॉर्टेंट है यहाँ से, सार्वजनिक विकास परियोजना के सरकार को स्वेच्छा से, आ, जमीन, मतलब सरकार जो अपनी इच्छा से जो जमीन खरीद सकते हैं उसके लिए कौन सा पोर्टल? ई भूमि वेब पोर्टल। गांव में लगभग 1826 आईटी युक्त Gram सचिवालय स्थापित किए गए हैं। सभी प्रकार की आवश्यक दवाइयां व मेडिकल टेस्ट सरकारी अस्पतालों में मुफ्त उपलब्ध करवाई जा रही हैं। राज्य में 343 खेल नर्सरियां स्थापित की गई हैं। ठीक है, युद्ध के दौरान शहीद हुए सैनिकों के आश्रितों को दी जाने वाली अनुग्रह राशि 20 लाख रुपए से बढ़ाकर 50 लाख रुपए कर दी गई है। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है। द्वितीय विश्व युद्ध के भूतपूर्व सैनिकों में उनकी विधवाओं को दी जाने वाली आर्थिक सहायता बढ़ाकर 10,000 रुपए मासिक की गई है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन के हिंदी आंदोलन में भाग लेने वालों को 10,000 रुपए मासिक पेंशन, लोकतंत्र सेनानियों को 10,000 रुपए मासिक पेंशन। ठीक है, देखिए ये पूछ सकते हैं हिंदी आंदोलन में भाग लेने वाले, अ, मतलब कितनी जो है मासिक पेंशन की गई है, या फिर ये पूछ सकते हैं, अ, वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन के किस आंदोलन में भाग लेने वाले लोगों को 10,000 रुपए मासिक पेंशन दी जाती, तो जो जिन्होंने हिंदी आंदोलन में भाग लिया था, किस तरीके भी से भी जो है क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ठीक है, लोकतंत्र सेनानियों को भी, लोकतंत्र सेनानी को एक सहायक सहित बसों में मुफ्त यात्रा सुविधा, लोकतंत्र सेनानी अथवा उसकी पत्नी को निजी अस्पताल के साथ साथ सरकारी अस्पतालों में भी चिकित्सा इलाज के लिए 5 लाख रुपए तक की सुविधा देने का निर्णय लिया गया है। अक्टूबर 2014 से अब तक शहीद सैनिकों के दो सौ सत्तासी आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर नौकरी दी गई। हरियाणा सरकार ने अपने कर्मचारियों को सातवें वेतन आयोग के अनुसार वेतनमान सबसे पहले दिए।
मुख्यमंत्री सामाजिक सुरक्षा योजना के अंतर्गत गैर अंशदाता औद्योगिक एवं वाणिज्यिक श्रमिकों की आगजनी, भवन गिरने आदि से मृत्यु हो जाने पर पांच लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता। पंजीकृत श्रमिकों को अंत्योदय आहार योजना के तहत दस रुपए की दर से खाना उपलब्ध करवाने के लिए रियायती भोजनालय जो है खोले गए हैं। ओके, तो ये इस तरीके से पूछ सकते हैं ना कि किस योजना के तहत जो है भोजन दिया जा रहा है, रियायती भोजनालय खोले गए हैं, तो अंत्योदय आहार योजना के तहत। तो बेसिकली वो क्वेश्चन ऐसे ही पूछेंगे कि किस योजना के तहत ये किया गया है, तो ऐसे ही पूछा जाएगा। ठीक, इसके अलावा हरियाणा विमुक्त घुमंतु जाति विकास बोर्ड का भी गठन किया गया है। प्रदेश में जोगी जंगम, जोगीनाथ, मनियार, भाट, मदारी व रहवारी जातियों को घुमंतु व अर्ध घुमंतु जनजातियों में शामिल करने का निर्णय लिया गया। मुख्यमंत्री सामाजिक समरसता अंतरजातीय विवाह शगुन योजना के तहत हरियाणा राज्य के स्थायी निवासी अनुसूचित जाति के लड़का या लड़की से विवाह करने पर प्रोत्साहन स्वरूप दी जाने वाली पचास हजार रुपए की राशि को बढ़ाकर कितने रुपए कर दिया गया है? ढाई लाख रुपए कर दिया गया है। तो ये भी पूछ सकते हैं कि राशि को बढ़ाकर कितना किया गया है या पहले की, किया क्या राशि थी, दी जाती थी। इसके अलावा व्यापारी कल्याण बोर्ड की भी स्थापना की गई है। साठ वर्ष से अधिक उम्र के मान्यता प्राप्त पत्रकारों को कितने रुपए मासिक पेंशन दी जा रही है? दस हजार रुपए। व्यापक आर्थिक मापदंडों जैसे विकास, मुद्रास्फीति व वित्तीय स्वास्थ्य के आधार पर क्रिसिल की विश्लेषण रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा देश में तीसरे स्थान पर। हरियाणा देश का पहला राज्य जिसने भावांतर भरपाई योजना के तहत टमाटर, प्याज, आलू व फूलगोभी की फसल के संरक्षित भाव जो है निर्धारित किए हैं। ओके, ये पूछेंगे कि हरियाणा नहीं सॉरी हरियाणा ने किस योजना के तहत टमाटर, प्याज और आलू की फसल के संरक्षित भाव निर्धारित किए हैं, तो भावांतर भरपाई योजना के तहत। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, जल स्रोतों के अनुकूल एवं कुशल प्रबंधन के लिए हरियाणा राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित। ओके, चलिए नेक्स्ट है, गरीबों को सभी प्रकार की जानकारियां एक ही छत के नीचे उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से एक सौ पंद्रह अंत्योदय सरल एवं चार हजार अटल सेवा केंद्रों के माध्यम से चार सौ पिचासी सेवाएं व योजनाएं ऑनलाइन उपलब्ध करवाने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य बना। ठीक, ओके नेक्स्ट देखिए, आगे देखिए, ऑस्ट्रेलिया में हुए इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेलों में प्रदेश के कुल सैंतीस खिलाड़ियों ने भाग लिया। इन खेलों में प्रदेश के खिलाड़ियों ने कुल बाईस पदक जीते, जिसमें से नौ स्वर्ण, छह रजत तथा सात कांस्य पदक जो हैं शामिल हैं। तो यहां से क्वेश्चन पूछ सकता है कि हरियाणा के खिलाड़ियों ने कुल टोटल कितने पदक जीते, तो बाईस, जिसमें नौ स्वर्ण, छह रजत और सात कांस्य पदक शामिल हैं। ओके, तो ये तो हम ऑलरेडी कर भी चुके हैं राष्ट्रमंडल खेल, आ, पूरी वीडियो जो हमने इसमें देखी थी, हरियाणा का क्या रोल रहा, भारत ने कैसे कितने जीते, वो सारी चीजें हम कर चुके हैं। ओके, हरियाणा में देश की मात्र दो प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है, जिसके बावजूद इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेलों में देश के कुल पदकों का तैंतीस प्रतिशत पदक जो है आ, हरियाणा के मतलब हरियाणा के जो खिलाड़ी हैं उन्होंने हासिल किए हैं, ठीक है। प्रदेश में 8 जून 2018 से मुख्यमंत्री से सीधी बात कार्यक्रम की शुरुआत कैथल के पुंडरी हलके के कोल ढांड पाई तथा हाबड़ी गांवों से की गई थी। तो क्वेश्चन 8 जून 2018 का है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि ये कार्यक्रम कहाँ से शुरू हुआ था, कब शुरू हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, खरीफ फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्यों में ऐतिहासिक बढ़ोतरी। धान का अठारह सौ पैंतीस रुपए, सामान्य धान का अठारह सौ पंद्रह, बाजरे का बाजरे का दो हजार, मक्के का सत्रह सौ, वैसे पूछा नहीं जाएगा बट पढ़ लीजिए। रबी सीजन का 2018-19 के लिए गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ाकर अठारह सौ चालीस रुपए, जौ का चौदह सौ चालीस, चने का इतना और सरसों का इतना प्रति क्विंटल किया गया है, ठीक है। प्रदेश में कुपोषण को खत्म करने के लिए फूड फोर्टिफिकेशन की पहल की गई है। देखिए इंपॉर्टेंट है, फूड फोर्टिफिकेशन की पहल क्यों की गई? कुपोषण को खत्म करने के लिए। बीपीएल व एएवाई के परिवारों को हर महीने एक किलो चीनी और दो लीटर सरसों का तेल प्रति परिवार की दर से उपलब्ध करवाने वाला देश का पहला राज्य है हरियाणा। देश का पहला ऊपरगामी रेलवे ट्रैक कहां पर बनाया गया है? रोहतक में बनाया जा रहा है, ठीक है। ऊपरगामी railway track means overbridge railway track, ठीक है। और ये कहां पर बनाया जा रहा है? देश का है पहला, तो ये रोहतक में बनाया जा रहा है। हिसार में बना प्रदेश का पहला एयरपोर्ट। हरियाणा का पहला एयरपोर्ट कहां पर बना है? हिसार में। गरीब परिवारों को पांच लाख रुपए की चिकित्सा सुविधा उपलब्ध करवाने के लिए आयुष्मान भारत योजना लागू। रिहायशी भवनों में चार मंजिल का प्रावधान किया गया। GMD Gurugram metropolitan develop authority का गठन, फरीदाबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी का की गठन का निर्णय लिया गया। शहरी क्षेत्रों में बुनियादी सुविधाओं को सुदृढ़ करने की प्रक्रिया में हरियाणा अट्ठाईसवें स्थान से दसवें स्थान पर पहुंचा। हरियाणा देश का ऐसा पहला राज्य जहां पर दो रियल एस्टेट अथॉरिटी गुरुग्राम व पंचकुला बनाई गई हैं, ठीक है। तो दो रियल एस्टेट अथॉरिटी कौन कौन सी हैं? गुरुग्राम और पंचकुला, ठीक है। प्रदेश में नंबरदारों का मानदेय पंद्रह सौ रुपए मासिक से बढ़ाकर तीन हजार रुपए मासिक तथा एक मोबाइल देने का भी निर्णय किया गया है। पूर्व मेयर को पच्चीस सौ रुपए, पूर्व सीनियर डिप्टी मेयर, पूर्व डिप्टी मेयर तथा पूर्व नगर परिषद प्रधान को दो हजार रुपए मासिक पेंशन, भूतपूर्व सरपंच को एक हजार रुपए। जिला पलवल के गांव दुधोला में श्री विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय स्थापित। देखिए विश्वकर्मा कौशल विद्यालय पूछा जा सकता है कहां पर? पलवल के गांव दुधोला में। हरियाणा का राष्ट्रीय कार्यक्रम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के सफलतापूर्वक निर्वहन के लिए चार राष्ट्रीय पुरस्कारों के लिए चयन, जिनमें हरियाणा राज्य को सर्वांगीण सहायता मार्गदर्शन मॉनिटरिंग श्रेणी के तहत करनाल जिले को अफेक्टिव कम्युनिटी एंगेजमेंट के लिए, तो ये याद रखिए करनाल को क्यों मिला है, अफेक्टिव कम्युनिटी एंगेजमेंट के लिए। हरियाणा को हमें पता चल गया किस किस चीज के लिए, मॉनिटरिंग मार्गदर्शन के लिए। झज्जर को मिला है अनेबलिंग गर्ल चाइल्ड एजुकेशन के लिए, और कुरुक्षेत्र को पीसीपीएनडीटी एक्ट को सही ढंग से लागू करने के लिए शामिल किया गया, मतलब शामिल है, इन्हें मिला है प्राइज, ठीक है। ये पूछा भी गया था उसमें।
नायब तहसीलदार के पेपर में। प्रदेश में पच्चीस हजार या इससे कम वेतन वाले कर्मचारियों को स्वयं या बेटे की शादी पर इक्कीस हजार रुपए शगुन देने का निर्णय। प्रदेश में पच्चीस हजार या इससे कम वेतन वाले श्रमिकों के बच्चों को व्यावसायिक कोचिंग के लिए बीस हजार से एक लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता देने का निर्णय। प्रदेश की छह सौ चौहत्तर कॉलोनियों को नियमित किया गया है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने आयुष्मान भारत योजना के प्रमुख बिंदुओं पर उल्लेखनीय प्रदर्शन करने के लिए हरियाणा सरकार को प्रशंसा पत्र दिया। ठीक है, तो ये थे 95 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो पूछे जा सकते हैं। ठीक है, मेन इसमें हमने जो पढ़ी योजनाएं थी, क्या-क्या योजनाएं जो थी शुरू की गई थी, ठीक है, तो ये पूछी जा सकती है। और सब कुछ ऑफिशियल था, मैंने ऑफिशियल से ही लिया था और आगे भी कोशिश करेंगे जो भी ऑफिशियल डाटा मिल सके वही करें। ओके, बाकी अदरवाइज हम जो है पूरी Haryana gk कर चुके हैं, अगर उसमें से कुछ आएगा तो आ, कोशिश वही करेंगे कि क्लर्क में जिस तरीके के क्वेश्चंस देखने को मिले थे उसी पर बेस्ड हो। ठीक है, thank you so much. Video अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you.